जी डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आई होप आप सब ठीक हैं। आज की वीडियो में बात करेंगे चैप्टर नंबर 8 के बारे में। आज है टॉपिक हमारा Chemical Reactivity, बल्कि चैप्टर Chemical Reactivity और टॉपिक की बात करते हैं। स्टूडेंट्स, आज का जो टॉपिक है that is basically inertness of metals. Inertness का मतलब ये होता है कि, अ, बहुत से मेटल्स ऐसे होते हैं जो, अ, रिएक्ट नहीं करते, जो रिएक्शन ना करें ना उनको इनर्ट कहते हैं। जो,
रिएक्शन ना करें।
रिएक्शन ना करें।
जो केमिकल रिएक्शन ना करें उनको इनर्ट कहते हैं। तो आप याद रखिएगा कि जो noble metals होते हैं वो क्या होते हैं, इनर्ट्स होते हैं। नोबल मेटल आपको याद है कौन कौन से थे? तो स्टूडेंट्स जो noble metals हैं मैं आपको दोबारा रिमाइंड करवा देता हूँ। लीस्ट रिएक्टिव और नोबल आपने लफ्ज़ पढ़ा था पेज नंबर 139 पे। तो कॉपर, मरकरी, silver, gold, ये सब noble metals हैं। और आपको बोर्ड में एक शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है कि नोबल मेटल जो हैं वो कौन-कौन से होते हैं। तो कॉपर, मरकरी, silver और gold, तो याद रखिएगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर भी जो है इस बुक में आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पर ये, अ, हमारे पास जो है मौजूद हैं एलिमेंट्स कॉपर, silver, gold. ये एक ग्रु-, ग्रुप नंबर 11 तो वैसे ही noble metals का ग्रुप कहलाता है। इसके अलावा इसके साथ वाला मरकरी को भी आप नोबल मेटल ले लें क्योंकि ये भी इतना रिएक्टिव नहीं होता। तो स्टूडेंट्स अगर हम बात करें इस पैराग्राफ में क्या लिखा हुआ है, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमने बेसिकली जानने की ये कोशिश करनी है कि ट्रांजिशन मेटल्स होते हैं यानी डी ग्रुप एलिमेंट्स होते हैं। <clears throat> ये जो आपको पता है ना, जो एस ब्लॉक के दरमियान और पी ब्लॉक के दरमियान एलिमेंट्स हैं वो <clears throat> डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं। और ये डी ब्लॉक एलिमेंट्स को हम क्या नाम देते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट्स का या ट्रांजिशन, क्योंकि सारे मेटल्स ही हैं ना, तो इसलिए आप ट्रांजिशन मेटल्स भी कह सकते हैं। So they exhibit a variety of oxidation states. और ऐसा इसलिए है क्योंकि इनके अंदर अभी डी ऑर्बिटल खाली होता है, इनका आउटर सबशेल डी होता है और वो डी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स कम होते हैं। याद रखो हमेशा, आ, you know, uh, electrons जिस शेल में कम होंगे उसको हम कहेंगे वैलेंस शेल। तो इनका आउटर शेल जो है वो हो सकता है कंप्लीट हो, लेकिन outer to inner shell D orbital होता है, वो उसमें इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती है। So that's why they, they just need electrons. तो ये बड़े रिएक्टिव होते हैं और, uh, इनके इलेक्ट्रॉन्स आउटर शेल में कम होते हैं। So that they are transition metals basically. Students ये जो है ये फोर्थ पीरियड से स्टार्ट होते हैं, फिफ्थ पीरियड से स्टार्ट होते हैं, सिक्स पीरियड से स्टार्ट होते हैं, यानी ये तीन पीरियड्स पर मुश्तमिल जो है वो एलिमेंट्स हैं। स्टूडेंट्स अगर हम, uh, let's say that बात करते हैं कि हमारे पास चौथा पीरियड है, तो ये एक सीरीज़ है पूरी एलिमेंट जिनमें scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, copper, nickel, sorry cobalt था, कॉपर बोल दिया, निकल, कॉपर एंड जिंक, इनमें सारे एक जैसे ही बिहेव करते हैं। There are series of elements, लेकिन इनमें कॉपर इनकी तरह बिहेव नहीं करता बाकियों की तरह। ये बात उन्होंने पहली लाइन में लिखी हुई है।
उसके बाद उन्होंने बताया कि जो ये एलेवेंथ ग्रुप है, जिसमें मैं पहले भी बताया आपको कॉपर, silver, gold ये ग्रुप कहलाता है, जिसे हम नोबल noble metals का ग्रुप कहते हैं। याद रखो बोर्ड में एमसीक्यू भी आ सकता है कि नोबल या कॉइनेज मेटल्स, ठीक है। तो स्टूडेंट्स हमने क्या सीखा कि out of them gold and silver are relatively inactive metal because they do not lose electrons, क्योंकि ये हमारे पास जो है ना ये वाला कॉइनेज मेटल्स का ग्रुप, जिसको मैंने लिख भी दिया कॉइनेज मेटल, noble metals, ये कह लो कि <clears throat> ऐसा ग्रुप है जो कि बेसिकली कह लो कि रिएक्शन जो है वो नहीं करता, because ये इनएक्टिव होते हैं, because ये आउटर शेल से इलेक्ट्रॉन ईजिली लूज़ नहीं करते हैं। Okay, so next we have a paragraph. अब silver के बारे में बताया जा रहा है कि silver जो है एक वाइट लस्ट्रस मेटल है, यानी वाइट कलर का चमकीला सा है। आपने कभी silver के बर्तन देखे हो तो आपको अंदाज़ा होगा। It is an excellent conductor of heat and electricity. ये एक हीट का और इलेक्ट्रिसिटी का एक अच्छा कंडक्टर है। आपने देखा होगा ये जो हमारी बाहर खंभे की तारें हैं, जो ये जो बिजली वापडा की जो आती है जिसपे, ये silver की बनी हुई तारें हैं। और it is also highly ductile and malleable. ये तारें आपने डक्टाइल और मेलेबल का लफ्ज़ पहले भी पढ़ा हुआ है, जिसमें इसका मतलब है कि ये तारों में कन्वर्ट किए जा सकते हैं और ये शीटों में कन्वर्ट किए जा सकते हैं। So it is polish surfaces are good reflectors of light, यानी कि अगर इसकी सरफेस जो है वो पॉलिश होगी तो ये लाइट को अच्छा रिफ्लेक्ट करेगी। Formation of thin layer of oxide और sulphide on its surface makes it relatively unreactive. और ये जो एक लेयर ऑफ ऑक्साइड है या सल्फाइड है, यानी कि जो silver है ना, अगर silver ऑक्साइड बन जाती है, let's say that A G O बन जाती है या ए जी टू एस, यानी सल्फर सल्फर का सल्फाइड बन जाता है ना, silver सल्फाइड या silver ऑक्साइड बन जाती है, तो फिर ये आपको याद होगा वो जब आपने पढ़ा था कि जब एल्यूमिनियम कोरोड करता है तो ऊपर से एल्यूमिनियम ऑक्साइड बन जाता है और नीचे से सारा एल्यूमिनियम सेव हो जाता है। इसी तरह से समझ लो कि silver की पतीली है, ऊपर से तो वो you know oxidise हो जाएगी या सल्फाइड के सल्फाइड्स बना लेगी, लेकिन नीचे से सारी की सारी पतीली क्या हो जाएगी, सेव हो जाएगी, यानी कि सारी की सारी धात ख़राब नहीं होगी। So under normal conditions atmosphere it does not affect affect silver. It tarnishes in the presence of sulphur containing compound like H two S. Tarnishing का मतलब है अपनी चमक खो देता है। जब एच टू एस जैसे कंपाउंड के अंदर हमने पतीली को रखना है ना, तो फिर वो एक वाइट लस्ट्रस जैसी जो अपीयरेंस है इसकी, यानी जो एक चमकीलापन है उसका, वो क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो ये जब चमकीलापन ख़त्म हो जाता है इसे कहते हैं कि ये टार्निश हो गया हुआ है। So being very soft metal, silver एक हल्का सॉफ्ट सा मेटल, देखो कभी बड़ी ईजी सी पतीलियाँ भी फोल्ड हो जाती हैं, you know उसमें डेंट पड़ जाते हैं। So it really used as such, तो इतना ज़्यादा इसको इस्तेमाल नहीं किया जाता क्योंकि बड़ा सॉफ्ट मेटल है। So alloys of silver with copper are widely used in making coins. तो डेफिनेटली हम silver और कॉपर को इकट्ठा कर लेते हैं ताकि इनके कॉइन्स बना लें।
And silver ware and ornaments, और silver के बर्तन बना लें और ऑर्नामेंट्स वगैरह बना लें, यानी जेवरात बना लें। So compounds of silvers are widely used in photographic films. पहले silver को हम फोटोग्राफिक फिल्म बनाने के लिए भी इस्तेमाल करते थे, अब तो आपको पता है कि मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन आ गए हुए हैं। एंड डेंटल प्रिपरेशंस, और डेंटल प्रिपरेशंस का जो है वो हम काम करते हैं, यानी वो जो आप देखते हो ना कि जो हमने दांतों का मलगम बनाना होता है तो उसे हम डेंटल प्रिपरेशंस कहते हैं। Silver also has important applications in mirror industry. आप देखते हो ना मिरर की बैक साइड पे एक पेंट लगता है, तो वो भी इसमें silver का किरदार है, silver से वो पेंट बनता है। तो इसके अलावा gold के बारे में इन्होंने लिखा हुआ है, तो gold जो है ये भी एक येलो सॉफ्ट मेटल है, मेलेबल डक्टाइल है, और एक ग्राम gold जो है उसको आप इतनी बड़ी तार बना सकते हो कि वो डेढ़ किलोमीटर बड़ी तार बन सकती है, यानी कि इतना ज़बरदस्त डक्टाइल किस्म का मेटल है, पतली बारीक सी तार you know, और एक डेढ़ किलोमीटर, एक ग्राम से डेढ़ किलोमीटर लंबी तार बना सकते हैं। बोर्ड में एमसीक्यू भी आ सकता है ये आपको। So gold is affected by not reactive inert metal, जैसा कि मैंने पहले बता दिया gold भी जो है वो इनएक्टिव है और वो इनर्ट मेटल है। तो gold के बारे में मैंने पहले पढ़ा था कि gold जो है वो आपको पता है नोबल मेटल है, इनर्ट मेटल है, रिएक्शन नहीं करता इतना ख़ास। सो एटमॉस्फेयर से इतना ज़्यादा अफेक्ट, क्योंकि रिएक्शन नहीं करता तो एटमॉस्फेयर से भी रिएक्शन नहीं करेगा। So even affected by a single mineral acid और बेस, और इस मिनरल एसिड और बेस भी इसको नहीं कर सकता। लेकिन मैं यहाँ पे एक बात ऐड कर देता हूँ कि जो जाबिर बिन हयान था उसने आब सुल्तानी बनाया था, और आब सुल्तानी जो था वो कह लें कि आप एक ऐसा ऐसा एसिड का मिक्सचर था, एसिड्स का मिक्सचर था जिसमें gold डिज़ोल्व हो जाता था। तो आज सोने का जो पानी चढ़ता है वो आबे वो जाबिर बिन हयान के मरहून मिन्नत ही है, क्योंकि उसने पहले बनाया था। तो आज हम उसी आब सुल्तानी से लोहे के ऊपर gold का पानी चढ़ा लेते हैं और हम कहते हैं ये सोना है। जब उसको रगड़ते हैं तो अंदर से वो धात निकल आती है, पता लगता है ये तो जाली है, ये सोना नहीं है। So because of the inertness in atmosphere, it is at ornamental metal as well as used in making coins. इसको भी coins बनाने के काम ये। Gold is a soft and used such as always alloyed with the copper, silver and some other metals. और इसको एलॉय बनाया जाता है, यानी मिक्स किया जाता है किसके साथ, कॉपर के साथ gold को, silver के साथ भी, और कुछ और मेटल्स भी हो सकते हैं। यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट दी गई है, वो ये है कि जो gold है वो लेट्स से that कि अगर हम चौबीस के चौबीस हिस्से gold ले लें, उसको किसी और धात के साथ ना मिलाएं, तो उसको प्योर सोना कहते हैं, उसे कहते हैं चौबीस कैरेट का सोना, ट्वेंटी फोर कैरेट gold. लेकिन लेट्स से that हम बाईस हिस्से gold ले लें और दो हिस्से जो हैं हम कोई और मेटल ले लें, silver ले लें या कॉपर ले लें और मिला लें। जैसे लेट्स से that आपके पास बाईस किलो gold है, उसमें आपने बाईस किलो gold के अंदर दो किलो आपने silver डाल दिया, ये दो किलो मिक्स कर दिया क्या कॉपर, तो वो फिर बाईस कैरेट का सोना है।
इसी तरह से आप चार हिस्से भी डाल सकते हो, तो फिर वो बीस कैरेट का हो जाएगा। अब बीस किलो gold होगा, चार किलो कॉपर होगा या silver होगा, तो मिलावट हो गई ना। तो दैट दैट इज़ बेसिकली कह लें कि बीस कैरेट का सोना। तो बाकी कहा जाता है जी वाइट gold भी होता है। वाइट gold क्या होता है कि अगर आप gold में प्लाडियम डाल देते हैं, निकल डाल देते हैं या जिंक डाल देते हैं, उसको वाइट gold कहते हैं। तो वाइट gold की भी कीमत होती है कंपैरेटिवली। तो ये बाईस कैरेट का सोना क्या होता है, चौबीस कैरेट का सोना क्या होता है, ये आपको बोर्ड में सवाल आ सकता है, एमसीक्यू भी आ सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट्स बात की जाती है platinum की, जो कि सोने से भी महंगी धात है। ये भी काला सोना कहते हैं इसको, और इसको भी ज्वेलरी बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और you know colour like beauty, strength, flexibility और रेजिस्टेंस टू टार्निश। और ये भी टार्निश नहीं होता है, यानी इतनी जल्दी अपनी चमक नहीं खोता है। It provides a secure setting for diamonds, क्योंकि ये सख्त है। gold आपको पता है नरम है, डायमंड gold की रिंग्स में नहीं लगाया जाता, डायमंड platinum की रिंग्स में लगाया जाता है, क्योंकि platinum एक सख्त मेटल है, एक हार्ड मेटल है, तो इसलिए वो डायमंड जो होता है आपको पता है पत्थर काफ़ी नायाब होता है, तो उसको सेव करना ज़रूरी होता है। तो इसलिए वो gold में लगा लें, वो कहीं से आपकी टक्कर लगे और आपका हीरा उतर के कहीं गिर जाए, तो उसी को एक, एक करोड़ रुपये का फ़ायदा हो गया सानू भी पार्टी अटेंड करके। <laughs> तो लिहाजा आपका जो gold है वो इतना you know strong नहीं है, लचकीला एलिमेंट है, तो इसलिए आपको क्या इस्तेमाल करना पड़ता है, platinum इस्तेमाल करना पड़ता है। तो जेमस्टोन्स को भी आपको पता है, जेमस्टोन्स भी होते हैं, उनको भी लगाया जाता है platinum के अंदर और ब्रिलियंस क्रिएट की जाती है। इसके अलावा अगर हम बात करें एलॉय ऑफ platinum की, प्लाडियम की और रोडियम की, ये भी धातें हैं, ये भी आपको पता है मेटल्स हैं, इनको भी ऑटोमोबाइल्स के अंदर कैटलिस्ट के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। इन्हें कैटालिटिक कन्वर्टर कहते हैं। ये टेंथ क्लास में भी आपको मैं पढ़ाऊँगा कि कैटालिटिक कन्वर्टर्स क्या होते हैं, इनका क्या काम होता है। तो अभी ये टेंथ क्लास के लिए है, लेकिन आपको ये सवाल ज़रूर आ सकता है कि कैटालिटिक कन्वर्टर में कौन सी धातें इस्तेमाल होती हैं, कौन से मेटल्स इस्तेमाल होते हैं। तो platinum, प्लाडियम और रोडियम याद रखिएगा। It converts more toxic gases being emitted by vehicles into less harmful carbon dioxide, nitrogen and water vapours. और ये जो है टॉक्सिक गैसेस होती हैं, आपको पता है कि ये लेस हार्मफुल गैसेस में कन्वर्ट कर देता है। तो what are catalytic converters and their use, आपको ये बोर्ड में यहाँ से शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है, तो ये लाजमी तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद platinum is used in the production of hard disk. अब आपको पता है हार्ड डिस्कें भी ख़त्म हो रही हैं, छोटी छोटी सी, आपको पता है एस डी मेमोरी आ रही है, एस डी कार्ड्स आ रही हैं। तो हाँ, पहले you know platinum को हार्ड डिस्क में भी इस्तेमाल किया जाता था for coating and fabric optic cables के अंदर भी इस्तेमाल किया जाता था। मतलब platinum की यूज़ है ना फिर तो platinum को जो है आपको बोर्ड में ये सवाल आएगा, give the use of silver, gold and platinum. तो ये लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है और आपको शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है, क्योंकि आप केमिकल रिएक्टिविटीज़ पढ़ रहे हैं, उसमें यूजेज इस चैप्टर से ये सवाल निकल सकता है।
सो लॉन्ग तो आपको इस चैप्टर से वैसे आता नहीं है, अमूमन बोर्ड्स लॉन्ग नहीं लेते, शॉर्ट ही लेते हैं। तो platinum का क्या यूज़ है, gold का क्या यूज़ है, silver का क्या यूज़ है, सोडियम का क्या यूज़ है, कैल्शियम का क्या यूज़ है, आपको मैंने पहले पिछले लेक्चर में पढ़ाया था, तो ये आपने याद रखना है। So platinum is used for the production of hard disk and coating and fibre optic cables, and platinum is used in the manufacturing of fibre glass, reinforced plastic and glass for liquid crystal displays L C Ds. तो एल सी डीज़ बनाने के लिए भी platinum का इस्तेमाल किया जाता है। तो आपने अगर देखनी है टेस्ट योरसेल्फ 8.2 तो भी आप यूट्यूब सर्च बार पे लिखें test yourself 8.2 space GS academy, आपको सबसे पहले वीडियो नज़र आ जाएगी, आप देख लीजिएगा सारे आंसर्स के क्या हैं, वहाँ पर मैंने समझा दिए हैं। सो स्टूडेंट्स, ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने काफ़ी सीखा कि आखिर Inertness of noble metals क्या होती है, noble metals रिएक्शन अगर करते हैं तो कब करते हैं और कौन से नहीं करते, कौन से करते हैं, ये सब बातें आज हमने आज के लेक्चर में की हैं। I hope so कि आपको समझ में आई होगी। कल के लेक्चर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कल हम नॉन मेटल्स के ऊपर बात करने वाले हैं, तो मेरा ये भी लेक्चर सुनिएगा। अभी आपको playlist नज़र आ रही होगी, इस playlist को क्लिक करें तो आपको नेक्स्ट लेक्चर मिल जाएगा। तो स्टूडेंट्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। अपना ख्याल रखिएगा, इस चैनल का भी जाते हुए चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा।